हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। और आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ कि जिस भी स्टूडेंट की बैक आई हुई है, अगर वो आ, समर सीजन के स्टूडेंट हैं, जैसे अभी समर सीजन में जो है एग्ज़ाम हुए थे और वहाँ पे जो है बहुत सारे जो स्टूडेंट हैं उनकी बैक आई हुई है और बहुत सारे स्टूडेंट जो है उनके कमेंट भी आए हुए कि अगर जो है हम Winter Session में जो है Back Form फिल नहीं करते तो क्या हम जो है जो समर सीज़न है हमारा, क्या हम उसमें जो है अपनी आ, किसी भी जो है आ, जिस भी सब्जेक्ट में हमारी बैक आई हुई है, क्या हम जो है उस टाइम Back Form फिल कर सकते हैं। तो इस वीडियो में मैं आप लोगों को डिटेल वाइज बताने वाला हूँ, तो इस वीडियो को एंड तक देखिएगा सभी लोग। और यहाँ पे आप लोगों को बताऊँ कि जिन भी स्टूडेंट का जो है लॉगिन इशू हो रहा है, अगर आप असाइनमेंट देने जा रहे हैं और वहाँ पे आप लोगों का लॉगिन नहीं हो रहा है, तो इस वीडियो के एंड में जो है आपको कुछ इस प्रकार से एक लाइव वीडियो मिलेगी, उस पर क्लिक करके आप उस वीडियो को देखिएगा। उसमें मैंने आपको जो है जो लाइव यहाँ पे अपने जो कैमरे से आपको जो है साफ दिखाया हुआ है कि कैसे आप लोगों को लॉगिन करना है, आप उसको देख सकते हैं। सारे स्टेप्स बताए गए हैं अगर आपका भी लॉगिन नहीं हो रहा है असाइनमेंट में तो। तो चलिए अभी बात करते हैं जिन भी स्टूडेंट की जो है समर में बैक आई हुई है, क्या वो Winter Session में असाइनमेंट और जो बैक एग्जाम है उसका फॉर्म फिल कर सकते हैं या नहीं। तो यहाँ पे सबसे पहले आप लोगों को बता दूँ कि आप लोग जो है अगर आप समर सीज़न के स्टूडेंट हैं और आपकी बैक आई हुई है तो आप लोग जो है Winter Session के जो स्टूडेंट हैं उनके साथ जो है Back Form फिल कर सकते हैं। और जो आपकी जिस भी सब्जेक्ट में या असाइनमेंट में बैक आई हुई है तो आप असाइनमेंट की जो असाइनमेंट का जो Back Form है वो फिल कर सकते हैं। और साथ ही में अगर आपके किसी भी सब्जेक्ट में बैक आई हुई है तो आपको जो है बैक एग्ज़ाम फॉर्म फिल करना होगा। ठीक है, अभी आप लोगों को पता चल गया होगा। और यहाँ पे आप लोगों का एक कॉमन सा जो है सभी का जो है कमेंट था कि अगर जो है मैं आ, समर सीज़न का स्टूडेंट हूँ और मैंने जो है बीए फ़र्स्ट ईयर का जो है एग्ज़ाम दिया हुआ था समर सीज़न में और वहाँ पे मेरी बैक आई हुई है किसी सब्जेक्ट में और मैंने जो है बीए सेकेंड ईयर का जो फॉर्म है वो भी फिल कर दिया है। तो अभी मैं आपको बताऊँ कि आप जो है अगर समर सीज़न में ही Back Form फिल करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं, बट यहाँ पे मैं आप लोगों को सजेस्ट करूँगा कि आप लोग जो है अभी Winter Session में फॉर्म फिल कर लीजिए बैक का, क्योंकि अगर आप समर सीज़न में ही बैक का फॉर्म फिल करेंगे तो उस टाइम देखिए आपकी देखिए जिस भी ईयर में आपने एडमिशन लिया है न्यू, उसका तो एग्ज़ाम आपको देना ही है, साथ में आपके जिस भी सब्जेक्ट में आपका जो है बैक आई हुई है वो भी देना पड़ेगा। तो आप जो है ट्राई कीजिएगा कि Winter Session में जो है आप लोग जो बैक आई हुई है जिस भी सब्जेक्ट में उसका Back Form फिल करके आप Winter Session में ही उसके एग्ज़ाम और असाइनमेंट दे दें, क्योंकि बाद में अगर आप समर सीज़न में देंगे तो आपके जो है आपके ऊपर जो है बर्डन हो जाएगा, भार हो जाएगा ज़्यादा, तो आप लोग जो है उस टाइम इशू फेस कर सकते हैं, क्योंकि उस टाइम जो है आपको जो आपका सेकेंड ईयर है उसका भी पढ़ना पड़ेगा और जो आपका जो है जिस भी सब्जेक्ट में बैक आई हुई है उसके बारे में भी पढ़ना पड़ेगा सब्जेक्ट के। ठीक है, अभी आप लोगों को पता चल गया होगा, अगर आप लोगों ने Back Form फिल नहीं किया हुआ है तो Back Form फिल कर लीजिए सभी लोग। और यहाँ पे दोस्तों आप लोगों को जो है जो हमारा WhatsApp Group है वो भी ज्वाइन कर लेना है। अगर WhatsApp Group ज्वाइन नहीं किया हुआ है तो नीचे कमेंट बॉक्स में और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में WhatsApp Group का जो लिंक है वो दिया हुआ है, तो क्लिक करके आप सभी लोग जो है हमारा जो WhatsApp Group है उसको ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं आपको हमारी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and have a good day.